तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिसकस करने वाला हूँ क्या 12th की क्लास PCM से पास करने के बाद क्या जो BAMS का जो कॉर्स है उसे किया जा सकता है के नहीं Hello Friends, आप देख रहे हो Educational Word Store Channel तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिसकस करने वाला हूँ BAMS कोर्स के बारे में और दोस्तो अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको जए जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन कौन से कोर्स होते हैं तो मैंने उन वीडियो का लिंक इस बीडियो के description में दे दिया है तो चलिए अब हम अपनी इस बीडियो को शुरू करते हैं तो आप मेंसे कहिस चूडन्ट का दोस्तों जी doubt होता है कि can I do BAMS course after 12th PCM जैनि 12th की क्लास PCM से पास करने के बाद क्या जो B.A.M.S का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है के नहीं तो मैं आपको उताना चाहता हूँ जी नहीं आप 12th की क्लास PCM से पास करने के बाद आप जो B.A.M.S का जो कोर्स है उसे आप नहीं कर सकते अगर मैं आपसे BA MS course का eligibility criteria आपसे में discuss करूँ तो eligibility criteria दोस्तों जै कहता है कि आपको जो 12th की class है उसे आपको पास करनी पड़ेगी आपको 12th की class आपको PCB के subject के साथ आपको पास करनी पड़ेगी जिसमें आपको physics, chemistry और जो biology का जो subjective वो आपको compulsory पड़ना ही पड़ेगा तो 12th की class को PCB के subject के साथ पास करने के बाद आपको इस course में admission मिल जाएगा तो दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपसे B.A.M.S. course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में discuss किया है मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्ट हुई होगी और अगर आपको किसी भी परकार का कोई doubt है तो दोस्तो आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो नई तो आपको इस वीडियो के description में और भी कई सारे courses के वारे में वीडियो मिल जाएंगी आप उन्हें वाँ जाकर भी देख सकते हो तो अन्त में दोस्तो अभी आपको जाए वीडियो केसी लगी अगर आपको जाए वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना धन्यवाद